साथियों, इतने कम समय में वैक्सिन बनाना अपने आप में पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है, लेकिन इसकी अपनी सिमाये भी हैं। वैक्सिन बनने के बाद भी दुनिया के बहुत कम देशों में वैक्सिनेशन प्रारम हुआ और ज्यादा तर सम्रुद्ध देशों में ही शुरू हुआ। वैक्सिनेशन को लेकर गाइडलेंज दी, वैज्यानिकों के वैज्यानिकों ने वैक्सिनेशन की रुप्रेखा रखी और भारत ने भी जो अन्य देशों की बेस्ट प्राक्रिसिस थी, विश्व स्वास्त संगर्षन डब्ली वैचों के मानक थे, उसी आधार पर चरण बद तरीके से वैक्सिनेशन करना तहे किया। ये तै हुआ कि जिने कोरोना से जादा खत्रा है, उन्हें प्राथिकता दी जाएगी। इसलिए ही हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स, साथ वर्स के आयू से जादा के नागरिक, बीमारियों से ग्रत्रित, पैतालिस वर्स से जादा आयू के नागरिक, इन सभी को वैक्सिन पहले लगनी शुरू हुए। आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर कोरोना की दूसरी वेव से पहले, हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन नहीं लगी होती, तो क्या होता? सोचिये, हमारे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाप को वैक्सिन ना लगी, तो क्या होता? अस्पतालों में सफाई करने वाले हमारे भाई बहनों को, एंब्यूलन्स के हमारे डॉक्टर, भाई बहनों को वैक्सिन ना लगी होती, तो क्या होता? जादा से जादा हेल्थ वर्कर्स को वैक्सिनेशन होने की बज़त से ही वो निश्चिन्थ होकर दूसरों की सेवा में लग पाएं, लाखों देश वास्यों का जीवन बचा पाएं, लेकिन देश में कम होते कोरोना के मामलों के बीच, केंद्र सरकार के सामने अलग अलग सुझाओ भी आने लगे, बिन्द बिन्द मांगे होने लगी, पूछा जाने लगा, सब कुछ भारत सरकारी क्यों तै कर रही है, राज्य सरकारों को छूट क्यों नहीं दी जा रही है, राज्य सरकारों को लॉकडाउन की छूट क्यों नहीं मिल रही है, बन साइज दस नौट फिट आल जैसी बाते भी कही गई दलिल ये दी गई कि सम्विधान में चुकी हिल्थ आरोग्य प्रमुक रूप से राज्य का विशय है इसलिए अच्छा है कि सब राज्य ही करें इसलिए इस दिशा में एक सुरुवात की गई भारत सरकार ने एक ब्रहत गाइडलाइन बना कर राज्यों को दी ताकि राज्य अपनी आवश्यक्ता और सुविधा के अनुसार काम कर सके स्थानिय स्थर पर कोरोना करिफ्यू लगाना हो माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाना हो इलाज से जूड़ी व्यवस्ताएं हो भारत सरकार ने राज्यों की इन मांगों को स्विकार किया साथियों इस साल सोला जन्वरी से शुरू होकर अप्रिल महिने के अन्त तक भारत का वैक्सिनेशन कारक्रम मुख्य तह केंद्र सरकार की देखरेक में ही चला सभी को मुप्त वैक्सिन लगाने के मार्क पर देश आगे बढ़ रहा था देश के नागरिक भी अनुशाथन का पालन करते विए अपनी बारी आने पर वैक्सिन लगवा रहे थे इस बीच कई राज्य सरकारों ने फिर कहा कि वैक्सिन का काम डिसेंट्रलाइज किया जाएं और राज्यों पर छोड़ दिया जाएं तरह तरह के स्वरूठे जैसे कि वैक्सिनेशन के लिए एज ग्रुप क्यों बनाए गए कि दूसरी तरफ किसे ने कहा कि उम्र की सीमा आखिर केंदर सरकार ही क्यों तै करें कुछ आवाजे तो ऐसी भी उठी कि बुजुर्गों का वैक्सिनेशन पहले क्यों हो रहा है बाती भांती के दभाव भी बनाए गए देश के मिडिया में मिडिया के एक वर्ग ने इसे केंपेन के रुप में भी चलाया साथ यो काफी चिंतन मनन के बात इस बात पर सहमती बनी कि राज्य सरकारें अपनी तरफ से भी प्रयास करना चाहती है तो भारत सरकार को क्यों इतराज हो और भारत सरकार इतराज क्यों करें राज्यों की इस मांग को देखते हुए उनके आगरव को ध्यान में रखते हुए 16 जनवरी से जो विवस्ता चली आ रही थी उसमें प्रोग के तोर पर एक बढ़लाव किया गया हमने सोचा कि राज्य ये मांग कर रहे हैं उनका उत्सा है तो चलो भाई 25 प्रतिशत का काम उन्हीं को सौपृत कर दिया जाए उन्हीं को दे दिया जाए स्वाबाव किया है एक माई से राज्यों को 25 प्रतिशत काम उनके हवाले कर दिया गया उसे पुरा करने के लिए उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास भी किये इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाईयां आती है यह भी उनके ध्यान में आने लगा उनको पता चला पूरी दुनिया में वैक्सिन की क्या सिती है इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीद हुए और हमने देखा एक तरफ मई में सेकंड वेव दूसरी तरफ वैक्सिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान और तीसरी तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईयां मई में दो सब्ता बित्ते बित्ते कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्ता ही अच्छी थी धीरे धीरे इसमें कही राज्य सरकारें जूरती चली गई वैक्सिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए जो इसकी वकालत कर रहे थे उनके विचार भी बदलने लगे एक अच्छी बात रही कि समय रहते राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिर आगे आए राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश वाश्यों को तकलीफ ना हो सुचारू रूप से उनका वैक्सिनेशन हो इसके लिए एक मै के पहले वाली याने एक मै के पहले सोला जनवरी से अप्रिल अंतर तक जो व्यवस्ता थी पहले वाली पुरानी व्यवस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए साथियों आज ये निर्ण लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइडलेंज के अनुसार आवशक तैयारी कर लेगी संयोग है कि दो सप्ता बात 21 जून को ही अंतर राश्य योग दिवस भी है 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी कि वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड जाएंगे सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी गरीब हो निम्न मद्यमबर्ग हो मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी हाँ जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं उनका भी ध्यान रखा गया है देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतीशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीबत के उपरांट एक डोज पर अधिक्तम 150 रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे इस्टी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा